अगर आपके मार्क्स अच्छे आ जाते हैं, यानी cat exam में आप टॉप रैंक टॉप रैंक पर आते हैं, तो उसके बाद आपकी जो MBA की फ़ीस रहती है वो कम हो जाती है। आप किसी, अब सपोज कीजिए आईआईएम से आप MBA कर रहे हैं और आपके कैट में, कैट का एग्जाम क्लियर करने के बाद आपके मार्क्स बहुत अच्छे थे, तो डेफिनेटली आपकी जो फीस है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। Hello and a very good evening students, welcome back to our channel Accounting Guruji. आज हम आपसे बात करने वाले हैं एक बहुत ही अच्छे से क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन मार्क आज फिर से लग चुका है। क्वेश्चन मार्क क्या है, इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। Is it okay to do MBA without CAT exam? CAT exam clear किया, क्या हमारे लिए MBA करना सही होगा? इतना बड़ा क्वेश्चन मार्क है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चन ज़रूर होगा कि सब ये कहते हैं कि MBA कीजिए, कैट का एग्जाम क्लियर कीजिए, उसके बाद MBA कीजिए। ऐसा क्यों कहते हैं? क्या ज़रूरी है कैट का एग्जाम क्लियर करना? क्यों इसके बिना हमारा MBA में एडमिशन नहीं हो सकता? और अगर हो भी जाता है तो क्या हमारे लिए अच्छा होगा या फिर नहीं होगा? बहुत सारे दस तरह के सवाल हम आप, आपके दिमाग में इस वक्त आ रहे होंगे इस क्वेश्चन से रिलेटेड। ओके, तो आपके इन्हीं क्वेश्चंस का जवाब देने के लिए आज हम आपके लिए वीडियो लेकर आ गए हैं। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स की डिमांड थी, इसलिए इस तरह की वीडियो आपके लिए लाई गई है। लेकिन इससे पहले कि हम ये वीडियो स्टार्ट करें, आप एक बार देख लीजिए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, बेल आइकॉन पर प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो एंड में लाइक भी कर दीजिएगा। ओके, चलिए बात करते हैं कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है कि अगर हम MBA करते हैं तो क्या वो सिर्फ कैट के एग्जाम क्लियर करने के बाद ही हम कर सकते हैं? क्या हमें कोई प्रॉब्लम हो जाएगी अगर हम कैट का एग्जाम क्लियर नहीं करेंगे? तो मैं आपको बताती हूँ, देखिए जो आपका कैट का एग्ज़ाम होता है वो नॉर्मली इसलिए दिया जाता है, इसलिए आपका कैट का एग्ज़ाम लिया, लिया जाता है ताकि आपको एनालिसिस किया जा सके कि क्या आप एलिजिबल हैं फॉर this course, क्या आप MBA करने के लिए एलिजिबल हैं। ओके, इन चीज़ों को पता लगाने के लिए आपका कैट का एग्ज़ाम लिया जाता है। इनफैक्ट हम छोटे से लेकर बड़े तक कितने सारे एग्जाम्स देते हैं, तो क्यों देते हैं हम उन एग्जाम्स को? ताकि हम खुद को एनालाइज कर सकें, हमें ये पता चल सके चल सके कि हम कहाँ पहुँच चुके हैं, हम कितना सीख रहे हैं। ओके, बिल्कुल उसी के लिए MBA से पहले आपका एक एग्ज़ाम लिया जाता है, that is known as a CAT exam, और ये एग्ज़ाम देना ज़रूरी भी होता है। देखिए अगर आप cat exam देते हैं तो उसके बाद आपका जो एडमिशन होगा वो किसी भी टॉप रैंक कॉलेज में होगा, यानी जैसे हमारे इंडिया के टॉप कॉलेजेस में से एक कॉलेज है आईआईएम के नाम से, जिसको जाना जाता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के नाम से। ओके, उस इंस्टीट्यूट में अगर सपोज कीजिए आपका एडमिशन हो जाता है किसी ऐसे इंस्टीट्यूट में जो कि टॉप इंस्टीट्यूट है, टॉप कॉलेज है इंडिया का, या फिर किसी भी कंट्री में आप रह रहे हैं वहाँ का अगर कोई टॉप कॉलेज है और MBA कर रहे हैं आप वहाँ से, तो डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपके फ्यूचर को लेकर। ओके, हमारे माइंड में हमेशा ये क्वेश्चन रहता है कि जो कोर्स हम कर रहे हैं उसमें क्या हमारा फ्यूचर बन जाएगा, लेकिन हम ये नहीं देखते कि ये कोर्स हम कहाँ से कर रहे हैं और क्या तरीका है उसको करने का। ओके, अब हमने कैट का एग्जाम दिया, उसके बाद हमारा एडमिशन हो गया किसी टॉप रैंक कॉलेज में, हमने अपनी पढ़ाई चालू की, स्टार्ट किया, सब कुछ अच्छे से पढ़ा, सब कुछ समझा, सारी टेक्निकल नॉलेज ली, और उसके बाद ऐसे कॉलेजेस में जो प्लेसमेंट्स हैं हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल होती हैं, क्योंकि इन ये जो टॉप रैंक कॉलेजेस हैं यहाँ पर प्लेसमेंट्स ऑफर ज़्यादा होते हैं। इसीलिए नॉर्मली कहा जाता है कि कैट का एग्जाम क्लियर करने के बाद ही आप किसी अच्छे कॉलेज से एडमिशन लीजिए और आपने अपनी MBA जो है कंप्लीट कीजिए। दूसरा प्लस पॉइंट जो है वो कैट का एग्जाम क्लियर करने का बाद का ये रहता है कि अगर आपके मार्क्स अच्छे आ जाते हैं, यानी cat exam में आप टॉप रैंक टॉप रैंक पर आते हैं, तो उसके बाद आपकी जो MBA की फ़ीस रहती है वो कम हो जाती है। आप किसी अब सपोज कीजिए आईआईएम से आप MBA कर रहे हैं और आपके कैट में कैट का एग्जाम क्लियर करने के बाद आपके मार्क्स बहुत अच्छे थे, तो डेफिनेटली आपकी जो फीस है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। उसमें आपको इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आईआईएम हम नाम तो जानते ही हैं, ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स जानते होंगे। तो MBA का जो ऑलमोस्ट फीस स्ट्रक्चर रहता है वो seven to eight lakh eight lakh का रहता ही रहता है। लेकिन दिमाग में बात हमेशा ये रहती है कि क्या ये कम हो सकती है? ये कम तब हो सकती है अगर आप कैट का एग्जाम क्लियर करें और आपके मार्क्स बहुत अच्छे हों। ओके, मार्क्स अच्छे आ गए, आपने कैट का एग्जाम क्लियर कर लिया और अच्छे मार्क्स लाने के बाद आपकी फ़ीस जो है वो वहाँ से कम हो जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट से जुड़े हुए होते हैं कुछ इस तरह के एग्जाम। ओके, अब दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये आता है कि अगर हम कैट का एग्जाम क्लियर नहीं करते और हम डायरेक्ट किसी भी प्राइवेट कॉलेजेस से एडमिशन ले लेते हैं, बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जो कि डायरेक्टली जुड़े हुए होते हैं इंस्टीट्यूट से, तो वहाँ पर जो एडमिशन है हमारा वो हो जाता है विदाउट cat exam क्लियर किए, क्योंकि वहाँ पर हमें ज़रूरत नहीं पड़ती अपना एंट्रेंस एग्जाम देने की। जबकि किसी भी अच्छे कॉलेज में या किसी बड़े कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए वहाँ पर आपको क्या ज़रूरत पड़ती है कि आपको एग्जाम जो है वो क्लियर करना, क्वालिफाई करना ज़रूरी है। ओके, लेकिन कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं जो करवा देते हैं, एडमिशन आपका हो जाता है, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि आपकी जॉब लगेगी या फिर नहीं लगेगी। प्लेसमेंट्स की कोई गारंटी नहीं होती। एडमिशन ले सकते हैं। हाँ, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनमें हिम्मत है, जज्बा है कि हाँ भाई हम खुद से कर सकते हैं। अब जैसे कि हम जानते ही हैं कि बहुत सारी आज के टाइम में तो ऐसे कहा नहीं जा सकता कि प्लेसमेंट की बहुत बहुत सारी स्टूडेंट्स को ज़रूरत है, तो बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो डायरेक्टली स्टूडेंट्स को रिक्रूट करती हैं। मतलब जैसे हम कुछ कंपनीज का नाम यहाँ पर लेकर बता सकते हैं, दी लेवल हो गई अनअकैडमिक्स वालों की, और भी N number of companies are available here that are recruiting the students directly. Okay, वो डायरेक्टली स्टूडेंट्स को रिक्रूट करती हैं, उनसे कॉन्टैक्ट करती हैं, एंड आफ्टर that उसमें हमें अपने कुछ एग्जाम्स देने होते हैं, इंटरव्यूज देने होते हैं, उसके बाद हमारी रिक्रूटमेंट जो हो जाती है। ओके, ऐसे कितने सारे स्टूडेंट्स को हम जानते हैं जिनका री लेवल और अनअकैडमिक्स के थ्रू इस तरह से जो जॉब है वो लग चुकी है। ओके, रिक्रूटमेंट हो चुकी है। तो ऐसा नहीं है कि ज़रूरी है आप कैट का एग्जाम क्लियर करें और बाद में आप MBA जो है किसी टॉप ऐसे कॉलेज से करें जहाँ से आप कैट का एग्जाम क्लियर करके कर सकते हैं। ओके, ऐसा भी नहीं है कि अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम हो जाएगी। आप प्राइवेट कॉलेज से करें, आपके अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि आप जॉब पा सकें। ओके, इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि आप किसी जॉब के लिए जा रहे हैं, आप अपना इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, आप उसको क्रैक कर सकें। क्लियर? जो स्टूडेंट्स जो इस तरह का जज्बा रखते हैं कि हाँ हमें ज़रूरत नहीं है कि कॉलेज प्लेसमेंट की हमें ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि हाँ भाई हम MBA करें तो किसी ऐसी जगह से करें जहाँ से हमारी प्लेसमेंट किसी अच्छी एमएनसीज में हो सके, किसी एमएनसीज में हो सके। ओके, तो उन स्टूडेंट्स के लिए तो सही है कि वो कैट का एग्जाम क्लियर करें और उसके बाद MBA अपनी किसी ऐसे अच्छे कॉलेज से यानी टॉप रैंक कॉलेज से करें और उसके बाद उनकी सीधे रिक्रूटमेंट हो जाती है, तो फ्यूचर की टेंशन तो उनको बिल्कुल नहीं रहती जो कैट का एग्जाम क्लियर करके अपनी MBA करते हैं। अब दूसरे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो प्राइवेट कॉलेज से करते हैं लेकिन फिर भी उनकी जॉब लग जाती है। वो कैसे लग जाती है? क्योंकि उनके अंदर हिम्मत होती है, जज्बा होता है कि हमें कुछ करना है अपनी लाइफ में। भले ही हमने प्राइवेट कॉलेज से किया है, ऐसे कॉलेज से किया है जहाँ पर हमें, हमने पढ़ा तो है, सब कुछ समझा तो है, लेकिन वहाँ से हमें रिक्रूटमेंट नहीं हो पाई, हमें प्लेसमेंट नहीं मिल पाई, लेकिन हमें इतनी हिम्मत थी कि हमने अपना खुद से जाकर डायरेक्टली हमने अपना इंटरव्यू दिया, अपने एग्जाम्स क्लियर किए, हमने अपनी हिम्मत दिखाई और उसके बाद हमारा जो रिक्रूटमेंट है वो हो गया किसी भी अच्छी कंपनी में। तो डिपेंड करता है, सीधा सा कंक्लूजन इस बात का ये निकलता है कि आप पर डिपेंड करता है ये भी कि अगर आप चाहते हैं कि आप किसी, आप अपने फ्यूचर को सिक्योर करके चल रहे हैं कि आपको कैट का एग्जाम क्लियर करना है, उसके बाद आपको एडमिशन लेना है, प्लस आप चाहते हैं आपकी फ़ीस भी कम हो जाए, तो उस सिचुएशन में तो सही है कि आप कैट का एग्जाम क्लियर कीजिए। ऑलमोस्ट स्टूडेंट्स वैसे मैं आपको प्रेफर यही करूँगी कि आप कैट का एग्जाम क्लियर कीजिए। लेकिन जो स्टूडेंट्स नहीं करना चाहते उनके लिए कोई ज़बरदस्ती नहीं है, वो सीधे डायरेक्टली किसी प्राइवेट कॉलेज से एडमिशन ले सकते हैं और उसके बाद अपना MBA कंप्लीट करने के बाद खुद डायरेक्टली कोई भी इंटरव्यू या किसी भी कंपनी के लिए अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। डायरेक्टली कुछ ऐसी कंपनीज है जो रिक्रूट करती हैं स्टूडेंट्स को, तो वहाँ से आप अपनी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी आज के टाइम में तो एप्लीकेशन इतनी आ गई हैं कि आप नौकरी डॉट कॉम हो गई, वहाँ से जॉब लग जाती है, तो टेंशन मत लीजिए, ईजिली सब कुछ हो जाएगा। बट एक बात ज़रूर बोलना चाहूँगी कि जैसे छोटे छोटे कॉलेजेस होते हैं ना, कि जो प्राइवेट बहुत छोटे छोटे कॉलेजेस जिनके नाम भी नहीं जाने हमने कभी, उन कॉलेजेस से अगर करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपको वो टेक्निकल नॉलेज नहीं मिल पाएगी जो MBA के लिए आपके लिए ज़रूरी है। वहाँ पर आपको बुकिश नॉलेज तो मिल जाएगी, बुकिश मतलब बुक से बढ़ा दिया जाएगा, सब कुछ क्लियर कर दिया जाएगा कॉन्सेप्ट को, लेकिन टेक्निकली कुछ नहीं पता चल पाएगा। तो वो प्रॉब्लम ना हो आपके साथ, इसलिए कॉलेज ऐसा देखेगा जो बेस्ट हो। ओके, फिर मिलते हैं आपसे इसी तरह की एक बहुत इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया and have a nice day.